राधे राधे, कैसे हो आप सभी? आज हम बात करने वाले हैं avp Infracon IPO के बारे में। SME IPO के जो भी हालात चल रहे हैं उसको देखकर एक गाना याद आ रहा है, बच के रहना रे बाबा, बच के रहना रे। जी हाँ, जब से सेबी ने ये लाइन बोल दी है कि SME IPO के अंदर ओवर प्राइसिंग चल रही है, उनके अंदर काफ़ी अच्छा मैनिपुलेशन किया जा रहा है, उसके बाद से SME IPO की प्रीमियम जो है वो काफ़ी अच्छे गिर चुके हैं। जो IPO बिल्कुल सेफ लग रहे थे उनकी लिस्टिंग भी नेगेटिव में हो रही है, और जो IPO पॉइंटों पे थे, सेफ कैटेगरी में आने वाले थे, उनकी तो फिर क्या ही बात करी जाए। तो ऐसे ही एक IPO की बात हम आज करने वाले हैं, avp Infracon limited. इस IPO के अंदर डिसाइड करना काफी मुश्किल हो गया है कि इसके अंदर हमें अप्लाई करना है या नहीं करना, क्योंकि इसकी प्रीमियम जो है वो नॉर्मल चल रहे हैं, और जहां पे अच्छे अच्छे IPO की भी बैंड बच चुकी है, उनकी प्रीमियम खत्म हो गई है, लिस्टिंग नेगेटिव में हो गई है, तो इस IPO के प्रीमियम जो नॉर्मल चल रहे हैं इसका क्या हाल होगा। तो इसके लिए आपको कंपनी के बारे में, उनके फाइनेंशियल के बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए। थोड़ा पैनिक का माहौल तो बन चुका है, बट अगर आपको कंपनी का पता है ना कि वो उसका फाइनेंशियल जो है, उसका बिजनेस किस स्पीड से बढ़ रहा है, उसमें डिमांड का मेन रीजन क्या था, तो आप अगर लिस्टिंग नेगेटिव में होगे तो डरोगे नहीं। डरता कौन है? अगर किसी ने IPO खाली GMP देखकर, प्रीमियम देखकर पैसा लगाया है, वो डर जाता है। बट जिसने पूरा रिव्यू ढंग से सुना होगा, कंपनी के ऊपर डिटेल रिसर्च करी होगी, वो डरता नहीं है। मैंने इसी के चलते आज सोना मशीनरी IPO को बाय किया है आफ्टर लिस्टिंग के बाद। मुझे अलॉटमेंट तो नहीं आया था, बट मैंने प्री ओपन IPO जो लिस्टिंग होती है उसके उसको बाय किया था उसके अंदर, और वो आज टेन परसेंट के अपर सर्किट बंद हुआ है। तो चलिए फिर हम आज का रिव्यू स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कंपनी क्या करती है। तो कंपनी का नाम हमने देख ही लिया है, कंपनी का नाम है avp Infracon limited. इस कंपनी की स्टार्टिंग जो है वो दो हज़ार नौ के अंदर हुई थी। इनका बिजनेस जो है वो construction of road projects on the basis of bill of quantities and engineering procurement and construction का है। इस कंपनी का जो पहले नेम था वो था AVP construction private limited. Company जो है ये प्रोवाइड करती है all types of infrastructure development, civil works like expressways, national highways, flyovers, bridges, urban development, hospitals, warehouses, hotels and other commercial and residential projects. और इस सेक्टर की डिमांड आप जानते हो कितनी तेजी से बढ़ रही है। इंडिया के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर पूरा जोर दिया जा रहा है। जो हमारे प्राइम मिनिस्टर है मोदी जी, कितने नए प्रोजेक्ट्स को लॉन्च कर रहे हैं आप देख ही रहे होंगे। तो उस कारण इस सेक्टर के ऊपर काफी अच्छा फोकस होना चाहिए सभी का। इनका जो मेन बिजनेस है वो तमिलनाडु के अंदर है, जहां पे ये रोड्स का, ब्रिजेस का, कैनल प्रोजेक्ट्स का, फ्लाईओवर्स का, ये सब कंस्ट्रक्शन जो है प्लान करते हैं। कंपनी ने मेंशन किया है कि इन्होंने अभी तक चालीस प्रोजेक्ट्स से ऊपर कवर कर दिए हैं, जिनकी जो वैल्यू है वो तीन सौ तेरह करोड़ की है।
इतना काम कंपनी ने कर लिया ऑलरेडी। अब चलते हैं कंपनी के फाइनेंशियल्स के ऊपर। कंपनी ने यहाँ पे सिर्फ डेढ़ साल का डाटा मेंशन किया हुआ है, तो हम उसी से कंपेयर करेंगे। 2022 का 2021 फाइनेंशियल डाटा मैं मेंशन नहीं किया हुआ है। एसेट्स की बात करें तो मार्च 2023 तक एसेट जो है 146 करोड़ के थे, जो कि बढ़ते हुए अक्टूबर 2023 तक एक सौ बहत्तर करोड़ तक पहुंच गए थे। वहीं रेवेन्यू की बात करें तो 2023 फाइनेंशियल ईयर में रेवेन्यू जो है वो 115 करोड़ का था और 2024 फाइनेंशियल ईयर के फर्स्ट सेवन मंथ के अंदर, सात महीनों के अंदर रेवेन्यू जो है वो चौहत्तर करोड़ का बनाया गया है। तो इस हिसाब से पूरे साल के अंदर रेवेन्यू जो है वो 120 से 130 करोड़ का बन सकता है, क्योंकि ये जो रेवेन्यू बनाया गया ना कंपनी ने चौहत्तर करोड़ का, ये बनाया है सात महीनों के अंदर, अप्रैल 2023 से लेके अक्टूबर 2023 तक। प्रॉफिट की बात करें तो लास्ट ईयर था 12 करोड़ का और इस साल के सात महीने में बनाया है 8.55 करोड़ का। तो इसके अकॉर्डिंग प्रॉफिट बन जाएगा 14 से 15 करोड़ का। तो रेवेन्यू जो है ऑलमोस्ट हल्की सी ग्रोथ हुई है, बट प्रॉफिट में ग्रोथ जो है वो 20% की हो चुकी है। रिजर्व कंपनी के पास 16 करोड़ के है, जबकि उधारी जो है वो काफी ज्यादा है, 77 करोड़ की उधारी चल रही है। इस सेक्टर की उधारी तो अच्छी होती है कंपनीज के ऊपर, बट थोड़ा सा बिजनेस स्पीड जो है वो स्लो है, जिसके कारण उधारी जो है वो थोड़ी चिंता की बात है। अगर हम केपीआई की बात करें तो आर रिटर्न ऑन इक्विटी 25% का काफी अच्छा है। आरओसीई और आरओएनडब्ल्यू वो भी 20% के ऊपर के है, रीजनेबल है, काफी बढ़िया है। एक दिक्कत है जो कि है डेट इक्विटी रेशियो जो 1.96 का है, ये 1 से कम है, इसलिए ये टेंशन की बात है। ईपीएस 6.7 की अच्छी है, पीई प्राइस अर्निंग रेशियो भी 11.2 का है, ये भी बढ़िया है। टाइम टेबल की बात करें तो ये मार्च 13 से मार्च 15 तक ओपन रहेगा, मतलब आज ही ओपन हुआ है। इसका प्राइस बैंड 71 टू 75 फिक्स किया गया है। एक लोट के अंदर 1600 शेयर रखे गए हैं। टोटल इशू का साइज जो है वो बावन पॉइंट चौंतीस करोड़ का है और ये पूरा फ्रेश इशू है। इस IPO का जो इशू साइज है काफी अच्छा है। SME IPO के कंपैरिजन में इस IPO का इशू साइज है वो बावन पॉइंट चौंतीस करोड़ का बहुत ही बढ़िया है। रिजर्वेशन की बात करें तो रिटेल कैटेगरी उसके अंदर 31 पॉइंट इतना पोर्शन दिया गया है। नंबर ऑफ लोट्स बन जाते हैं 1369 लोट्स, मतलब इतने रिटेलर्स का इसके अंदर नंबर आने वाला है। टाइम टेबल की बात करें तो ये ओपन होगा 13 मार्च को, क्लोज हो जाएगा 15 मार्च को, अलॉटमेंट डिसाइड होगा 18 मार्च को, रिफंड आपके अकाउंट में आएगा 19 मार्च को और डीमेट अकाउंट में आपके शेयर भी 19 मार्च को आ जाएंगे और लिस्टिंग जो है इस IPO की मार्केट के अंदर वो हो जाएगी 20 मार्च को। लोट साइज की बात करें तो हमें एक लोट से अप्लाई करना होगा जिसकी वैल्यू बन जाती है 1,20,000 की और इसमें मिलेंगे हमें 1600 शेयर।
इस IPO का साइज अच्छा है, इसमें अलॉटमेंट के चांसेस काफी अच्छे रह सकते हैं। अभी इसका फर्स्ट डे पूरा हो चुका है और हम चेक कर लेते हैं इसमें कितना सब्सक्रिप्शन अभी तक आ चुका है। फर्स्ट डे के एंड की बात करें तो इसके अंदर क्यूआईबी ने सब्सक्राइब नहीं किया है। एनआईई जो है वो 0.62 टाइम इसके सब्सक्राइब कर चुके हैं। रिटेल कैटेगरी जो है 1.67 टाइम सब्सक्राइब हुई है। सब्सक्रिप्शन जो है as compare to SME IPO comparison में इसमें काफी कम आया है। उसका रीजन यही है कि SME IPO के अंदर अभी इस टाइम पैनिक का डर का माहौल हो चुका है। अभी देखते हैं कितने GMP चल रहे हैं इसके अंदर, हमें इसमें करना क्या है। एट प्रेजेंट की बात करें इसकी GMP चल रही है अभी 26% की। इसकी GMP की स्टार्टिंग जो है वो तो हुई थी 40% से, बट वो गिरते हुए 26% पे आ चुके हैं। अगर यहां से और ये गिरते हैं तो इसके अंदर पैनिक आ जाएगा। अगर ये 20% के डाउन चले गए तो मैं इसको टोटली अवॉइड कर दूंगा। अभी का सीन देखते हुए, आज मार्केट भी क्रैश हुई है, इस सीन को देखते हुए अगर 20% से कम प्रीमियम है तो उसको अवॉइड करने में समझदारी है, क्योंकि जब अच्छे अच्छे IPO की लिस्टिंग खराब हो रही है तो जिन IPO के प्रीमियम बहुत कम चल रहे हैं उनकी लिस्टिंग तो क्या ही बात करें। जो लोग बिल्कुल सेफ रहना चाहते हैं उनके लिए एक एडवाइस है, अगर वो चाहे तो कुछ टाइम के लिए IPO मार्केट से दूर रह सकते हैं, या फिर जिन मेन बोर्ड IPO के प्रीमियम अच्छे निकल के आए वहां अप्लाई कर सकते हैं। SME IPO के अंदर अभी थोड़ा सा डर हो गया है। बाकी डिसीजन आपका है। मैं जो आज का सिनेरियो चल रहा है उसके अकॉर्डिंग बात कर रहा हूं आपसे। डेली आपको सभी IPO एंड स्टॉक्स के अपडेट्स Telegram Channel पे शेयर कर दी जाती है। उसका लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया गया है। अगर आपने उसको ज्वाइन नहीं किया है तो अभी कर लेना। वहां आपको काफी कुछ इंपॉर्टेंट बातें, काफी इंपॉर्टेंट डेट्स के रिमाइंडर, बायबैक के, स्प्लिट्स के, बोनस शेयर्स के, राइट इशू के डेट्स जो होती है, इंपॉर्टेंट डेट्स, उनके रिमाइंडर जो है आपको वहां पे दे दी जाते हैं। मेरा प्रयास यही है कि किसी का भी कोई भी मौका, कोई भी डेट मिस ना हो। गलती से ही डेट मिस हो जाती है ना, उसके बाद बहुत पंगा पड़ता है। चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर लेना। यहां आपको सभी कॉर्पोरेट एक्शंस और IPO के अंदर स्ट्रेटेजी क्या फॉलो करनी है वो शेयर कर दी जाती है। सारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे उसके लिए आपको बेल आइकन हिट करना काफी जरूरी हो जाता है। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में किसी और इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you so much.